ठीक है, चलिए, वेरी वेरी गुड इवनिंग। तो हम एक कुछ एक क्वेश्चंस करते हैं जो होमवर्क में भी दिया था और बच्चों का डाउट भी था, तो उसके हिसाब से adjusted purchase. हाँ, adjusted purchase में एक चीज बताना था मुझे, एक पॉइंट बताना था, ठीक है। adjusted purchase के अंदर मैंने फॉर्मूला पहले जो लिखवाया था ना, उसमें परचेज रिटर्न भी कर दिया था। तो adjusted purchase होता है हमारा, आ, सही से लिख देते हैं इसको शायद, देखिए adjusted purchase क्या होता है ये ध्यान रखना है, इज इक्वल टू आपका purchase plus opening stock minus closing. इसमें परचेज रिटर्न नहीं होता, ठीक है, इस बात का बस आपको ध्यान रखना है कि इसमें परचेज रिटर्न नहीं होता इसमें। Okay Parveen, I am I am new student, कोई दिक्कत नहीं है। और वैसे भी मैंने क्लास होल्ड करके रखा था क्योंकि एसओएल का एडमिशन अब तीस को खत्म हुआ है जाके ना, तो अब मैं थोड़ा सा स्पीड करूंगा क्लास का, क्योंकि तीस तारीख तक तो आपके एसओएल के एडमिशन चल रहे थे, तो इसलिए मैं बहुत स्लो भी चल रहा था। कोई बात नहीं, पुरानी रिकॉर्डिंग मिलेगी, लाइव मिलेगी, सारी चीजें आपको मिलेगी, उसके अंदर आप कर सकते हो, है ना। चलिए, मैंने ये सारे एडजस्टमेंट बकायदा करा दिया है, एक सेकंड दीजिएगा मुझे, मैं चलिए मैंने ऑल्दो सारे एडजस्टमेंट करवा दिए हैं लगभग लगभग, ठीक है, और बीच में कोई आ जाएगा तो सीखना होगा। तो ये वाला जो क्वेश्चन है आपको होमवर्क में दिया गया था, इंश्योरेंस मिनिमम प्रो, मिनिमम प्रोविजन, और ये अब इसके अंदर एक पॉइंट आ जाता है टेन परसेंट जनरल रिजर्व वाला। ये काफी बच्चों का डाउट रहा था कि सर टेन परसेंट जनरल रिजर्व का कैसे करना है। देखो आपके पास ना, देखो मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगा, जो क्वेश्चन में बहुत ट्रिकी एडजस्टमेंट रहेगा वो पूरा हम सॉल्यूशन कर लेंगे, और जिसका कम रहेगा ना उसका आप सॉल्यूशन करोगे, डाउट होगा उसका मैं डाउट सॉर्ट आउट कर दूंगा। इस पूरे एडजस्टमेंट में से एक ये वाला ऐसा एडजस्टमेंट था जो डाउट में रहा था, इसके ऊपर मैं बता देता हूँ क्या होगा। चलिए देख लीजिए, हम कहते हैं ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व।
ये ऑलवेज एडजस्टमेंट में होगा, हमेशा एडजस्टमेंट में, ट्रायल में तो होगा ही नहीं। तो अगर आपको ट्रांसफर जनरल रिजर्व में देता है तो इसकी दो एंट्री होगी, एक तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड, सेकंड हो जाएगा हमारा कहां पे, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड, सेकेंडरी हो जाएगा हमारा लाइबिलिटी के क्रेडिट साइड, यानी लाइबिलिटी साइड बोल लो या लाइबिलिटी क्रेडिट बोल दिया मैंने, लाइबिलिटी साइड है ना। एक हम एग्जाम्पल भी देख लेते हैं, आपको क्लियरिटी मिल जाएगा। और आपने मेहनत करना है तभी कुछ बात बनेगा, नहीं तो आप बैठे रह जाओगे। अब फर्स्ट ईयर के अंदर पता नहीं चलता बच्चों को कि कब समय निकल गया और कब पेपर आ गया और पेपर में हमने कुछ पढ़ा ही नहीं, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है स्पेशली। सपोज करो मैंने आपके लिए एक as a P and L बना रहा हूं, मैं कुछ अपनी मर्जी से डेटा डाल रहा हूं। ये हमारा पी एंड एल है, बाय जीपी आ गया यहाँ पे, मान लेते हैं बीस हजार, एंड हेयर टू से सैलरी लिख दिया मैंने एक हजार, और टू मैंने यहाँ स्टेशनरी लिख दिया, मान लेते हैं तीन हजार। और अब फाइनली हमारा जो प्रॉफिट आएगा निकल के, मैं यहाँ पे नहीं लिखना चाहता, तो मेरा यहाँ नेट प्रॉफिट जो निकल के आएगा वो पता है कितना निकल के आएगा, बीस में से हम चार को माइनस कर देंगे तो सोलह। और एडजस्टमेंट में कहता है कि ten percent amount net profit का ट्रांसफर टू जनरल रिजर्व, ये कह रहा है एडजस्टमेंट के अंदर। तो इसका मतलब भैया जो आपका जन प्रॉफिट आएगा उसका दस परसेंट जनरल रिजर्व में रखना है। तो हमारे पास तो प्रॉफिट सोलह हजार आ रहा है, तो सोलह हजार का दस परसेंट दैट इज होगा सोलह सौ। एक तो डेबिट में लिख दोगे यहाँ पे जनरल रिजर्व और ये लिखोगे सोलह सौ, और दूसरा इसी सोलह सौ की एंट्री कहाँ कर देंगे हम, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में। और अगेन प्रॉफिट आप फाइनल करके निकालोगे, दैट इज क्या आएगा बीस हजार, और टू आ जाएगा यहाँ पे क्या, नेट प्रॉफिट। और नेट प्रॉफिट कितना आ जाएगा हमारा, आप माइनस कर दोगे फाइनली, यानी सोलह हजार में से सोलह सौ माइनस कर दोगे तो पंद्रह हजार, चौदह हजार चार सौ, करेक्ट। ये एडजस्टमेंट बनना था हमारा किसका सर, जो ये वाला एडजस्टमेंट था ना इसके लिए ये था। तो मुझे सारा क्वेश्चन कराने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इस एडजस्टमेंट पे बताना था। दूसरा एक यहाँ पे पॉइंट और आया है।
चैटर्जी लोन, अब चैटर्जी ने लोन टेकन किया है, कब किया है, एक दस को, अठारह परसेंट। तो ये तो मैंने बताया था डेट के हिसाब से छह महीने का निकालोगे इंटरेस्ट, यानी आप पच्चीस हजार पे, पच्चीस हजार पे छह महीने का इंटरेस्ट निकालोगे एटीन परसेंट और इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व। तो होना ये चाहिए, आपने लोन लिया है तो देयर पच्चीस हजार का एटीन परसेंट डिवाइडेड बाय बारह इंटू छः, तो ये बाईस सौ पचास आएगा, है कि नहीं। और आप पहले चेक करोगे तो कहीं ना कहीं इंटरेस्ट दिया हुआ हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, तो इंटरेस्ट है ही नहीं कहीं भी, है ना। मैंने चेक कर लिया, कहीं भी इंटरेस्ट नहीं है, तो ये सारा का सारा आउटस्टैंडिंग माना जाएगा, जो कि एक हिडन एडजस्टमेंट का पार्ट रहने वाला है। क्लियर है सर? मेरे पास प्रो प्रीवियस फोर्टीन एडिशन की बुक है जीआर मोगा, चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, चल जाएगी। जो भी नई चीजें होगी वो मैं अलग से आपको स्लाइड पे दिखाऊंगा, वो मैनेजेबल होगा, ठीक है ना। ऐसा तो नहीं है कि आपको दोबारा इन्वेस्ट करना है। पहले बताइए ये समझ में आ गया? जो बच्चे शुरू से पढ़ रहे हैं उनको, जो बच्चे आज ज्वाइन हुए हैं उनको दिक्कत आ सकती है, वो पहले सारी एडजस्टमेंट वाली क्लास और कंटेंट में जाके देखिएगा, लाइव क्लास से मत देखिएगा, कंटेंट में प्रॉपर तरीके से गिवन है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है। चलिए सर आगे एडजस्टमेंट देखें, प्रोप्राइटर टेकन गुड्स फर्नीचर, ये वाला शायद कर लिया था हमने, राइट। तीस सितंबर को मैनेजर मशीन, ये कर लिया था, एक एडजस्टमेंट छोड़ के, नहीं ये करा था हमने, है ना, ये वाला रह गया इसमें एडजस्टमेंट। चलो ये भी देखते हैं अभी और देखते हैं, ये दिया था मैंने, हाँ, इसमें कोई डाउट रहा या आंसर आ गया बताइए। जिस बच्चे का डाउट है बताओ, ये आ गया आंसर। इसका डाउट रहा तो बताइए, जो बच्चे स्टार्टिंग से हैं, अगर डाउट रहा तो बताइए आप। और जो मैंने व्हाट्सअप नंबर कंटेंट में दिया हुआ है वहां आप डाउट भेजेंगे, प्रॉपर सॉल्यूशन मिलेगा आपको। एक ये डाउट हो गया था बच्चों का, ये मैं पूरा क्वेश्चन कर देता हूं, ठीक है, ये मैं पूरा क्वेश्चन पढ़ भी देता हूं और कर भी देता हूं। तो फटाफट से फॉर्मेट बना लेते हैं। हाँ जी, थोड़ा इसको साइड कर देंगे, जैसे जैसे जरूरत पड़ेगी हम देखते जाएंगे, बस आपको फोकस करना है। बैलेंस शीट भी यहीं बना लेते हैं, ठीक है। ये रहा, ये बैलेंस शीट है। किसी बच्चे को अगर विजुअल ना हो तो बताना, क्वेश्चन मैं अभी दिखाऊंगा वैसे तो। और ये trading and profit and loss account, ठीक है। चलिए क्वेश्चन भी दिखाने का काम कर लेते हैं। ये थोड़ा इधर हो जाएगा, ये ऊपर हो जाएगा, ठीक है, जगह बन गई हमारे पास। और एडजस्टमेंट लास्ट में नहीं दिखेगा, मैं बड़ा करके दिखा दूंगा आपको। और मैं हर बच्चों को एक ही बात सजेस्ट करता हूं कि आप ना बुक ले लीजिएगा, भले ही आपके पास पुराना हो नया हो, इतना मैटर नहीं करता, लेकिन आप बुक ले लेंगे तो उससे फायदा ये होगा, क्या फायदा होगा कि जो मैंने छोटे-छोटे क्वेश्चन यहाँ लिखे हुए हैं ये आपको प्रॉपर दिख जाएगा। ऊपर adjusted purchase एंड सेल्स दे रखा है, मैटर नहीं करता, थोड़ा बड़ा कर दिया मैंने, ठीक है। दिख रहा है कि आप सभी को क्वेश्चन बताइए। कमीशन डेट वाला उस वो भी करेंगे आज हम, क्वेश्चन करेंगे, ऐसी बात नहीं है। इसमें बताइए क्वेश्चन दिख रहा है आपको, क्या हम स्टार्ट करें क्वेश्चन? सिर्फ अमाउंट देखना है आपको, दिख रहा है क्वेश्चन? ठीक है, चलिए यहाँ भी बच्चों को दिख ही रहा होगा, अमाउंट देखना है, थोड़ा मैनेजेबल करना पड़ेगा भाई, ठीक है। ये है, तो सबसे पहले हम ना एडजस्टमेंट को पढ़ लेते हैं, एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करना है वो भी मेरे साथ साथ देखते जाना। पहला एडजस्टमेंट क्लोजिंग स्टॉक का, ओके सर ये होगा। मशीनरी इतने का था purchase, show in the purchase machinery account 5000, ठीक है मशीनरी पे एडजस्टमेंट है। कमीशन 2.5%, चलो सेल्स पे एडजस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट पे एडजस्टमेंट है। Right of bad debts debtor पे एडजस्टमेंट है। डेप्रिशिएट बिल्डिंग पे एडजस्टमेंट है। मशीनरी और फर्नीचर पे भी एडजस्टमेंट है। प्रिपेयर ट्रेडिंग, तो हमें आइडिया लग गया एक। सबसे पहले कैपिटल दे रहा है आपका 8 लाख, दैट इज यहां लिख देते हैं कैपिटल और 8 लाख, ठीक है। इसके बाद ड्राइंग है 60,000, तो यहीं से माइनस कर देते हैं, लेस।
ड्राइंग सिक्सटी थाउजेंड। देखो मैं शॉर्ट फॉर्म में यूज करूंगा लेकिन आपने नहीं करना एग्जाम में यूज। इसके बाद ओपनिंग स्टॉक दे रखा है आपको, और क्योंकि क्वेश्चन में अब परचेज को एक बार फोकस कर लेना है ओपनिंग स्टॉक लिखने से पहले, कहीं adjusted purchase तो नहीं दे रखा, चेक कर लेते हैं, नहीं दे रखा। तो आपको opening stock that is seventy five thousand, तो ट्रेडिंग अकाउंट में आ जाएगा टू ओपनिंग स्टॉक सेवेंटी फाइव के, ठीक है। इसके बाद आगे क्या दे रखा है आपको, परचेज पंद्रह लाख पिचानवे हजार, और परचेज हमेशा अंदर लिखना है, पंद्रह लाख, थोड़ा छोटा छोटा हो गया लेकिन दिख जाएगा। और नोटिंग आपको पीडीएफ मिल जाया करेगा हमारा ना, मैं देख रहा हूँ नोटिंग में टाइम चला जाता है तो मैं पीडीएफ दे दिया करूंगा आपको। इसके बाद फ्रेट ऑन परचेज, तो सर फ्रेट की बात आ गई तो डायरेक्ट ही हो गया, तो फ्रेट अमाउंट क्या है पच्चीस हजार। नेक्स्ट क्या दे रखा है बताइए, वेजेस में यही आ जाएगा, बताओ कितने अमाउंट का है, कितने, छियासठ हजार। और क्या दे रखा है, हाँ वेजेस आपका इलेवन मंथ का है, तो ये भी एडजस्टमेंट देखो मैंने बताया था, तो छियासठ हजार अगर आपका इलेवन मंथ का है that means इस पे एडजस्टमेंट है, तो यहां लिखेंगे आप छियासठ हजार और ग्यारह महीने का है क्योंकि, तो अगर छियासठ हजार रुपए आपका ग्यारह महीने का है वो भी फेब तक का, तो एक महीने का बनता है छह हजार, तो एक महीने का आउटस्टैंडिंग रहा होगा तो इसके अंदर आउटस्टैंडिंग ऐड कर दोगे छह हजार और ये हो जाएगा हमारा सेवेंटी टू थाउजेंड। और ये छह हजार जो आउटस्टैंडिंग है यहाँ पे लिख देंगे आउटस्टैंडिंग वेजेस छह हजार रुपए। समझ में आया ये एडजस्टमेंट? ठीक है, करा था हमने ये एडजस्टमेंट, समझ में आया आपको एडजस्टमेंट? बताइए एडजस्टमेंट में कोई डाउट है जो मैंने किया? ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इसके बाद सेल्स है तेईस लाख दस हजार, तो बाय सेल्स तेईस लाख दस हजार, ठीक है। इसके बाद सेल्स के बाद सैलरी दे रहा है एक लाख चालीस हजार, तो सैलरी पी एंड एल का पार्ट है और मैं मान के चलता हूं इसके बाद मेरा पी एंड एल स्टार्ट हो जाएगा। तो सैलरी दे रखा है टू सैलरी एक लाख चालीस। नेक्स्ट क्या है, तो इस पे भी एडजस्टमेंट नहीं था तो अंदर ही लिखूंगा। पोस्टेज कितने का है, बारह हजार, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अगला है हमारा मिसलेनियस नहीं, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, तो ये भी इधर ही आएगा।
अमाउंट क्या है? अठारह हजार, कोई एडजस्टमेंट है नहीं। इसके बाद मिसलेनियस एक्सपेंस क्या होता है ये? छोटे मोटे खर्चे कितने हैं ये? तीस हजार रुपए। इसके बाद क्रेडिटर लाइबिलिटी है तो यहां लिख देते हैं क्रेडिटर अमाउंट और तीन लाख रुपए। इसके बाद इन्वेस्टमेंट एसेट्स है, दैट इज यहां लिख देते हैं इन्वेस्टमेंट अमाउंट एक लाख, एक लाख है, ठीक है, यहां लिख देते हैं ये एसेट है और ये लाइबिलिटी है। इसके बाद discount receive that is income, तो यहां लिखेंगे बाय साइड में बाय डिस्काउंट रिसीव तेरह हजार। इसके बाद हाँ पंद्रह हजार। इसके बाद डेटर एसेट से एडजस्टमेंट था तो इसे अंदर लिखेंगे अमाउंट दो लाख पचास हजार। इसके बाद चलो bad debts, bad debts trial में है तो सिंपल सी बात है खर्चा है, to bad debts, to bad debts पंद्रह हजार। इसके बाद provision for bad debts, क्योंकि ट्रायल में है तो ये इधर आ जाएगा पी एफ डी कितने आठ हजार। बुक में मैं अगेन कह रहा हूं कि वो ना माइनस प्लस करते हैं तो आपको उसमें टेंशन नहीं लेना, आपको इसी तरीके से करना है, आपका मैच होगा, डेफिनेटली होगा, ठीक है। इसके बाद हमने देख लेते हैं, ये भी देख लिया, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, यहां तक हो गया। बिल्डिंग कितने का है? तीन लाख, तो बिल्डिंग लिख देते हैं, एडजस्टमेंट इस पे भी है तीन लाख, मशीनरी पे भी है पांच लाख, फर्नीचर पे भी है डेप्रिसिएशन, फर्नीचर कितने का है? फोर्टी के यानी चालीस हजार। कमीशन ऑन सेल्स पैंतालीस हजार, इस पे भी एडजस्टमेंट है तो टू कमीशन फोर्टी फाइव के, ठीक है। इसके बाद इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट बारह हजार, इनकम है ये तो बाय इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट बारह हजार, वैसे इस पे भी एडजस्टमेंट होगा शायद, देखेंगे। इंश्योरेंस का एक्सपायरी डेट दे रखा है ईयर यानी इकतीस सात, तो सर इस पे भी एडजस्टमेंट है इंश्योरेंस पे, बताया नहीं है लेकिन इंटरनली एडजस्टमेंट बन जाता है इस पे। अरे।
चलिए इसको ऊपर ले जाते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। थोड़ा नीचे देखे इंश्योरेंस, कितने का इंश्योरेंस? 24। यहाँ पे प्रीपेड जो भी निकलेगा हम देख लेंगे, ठीक है ना। इसके बाद बैंक बैलेंस 1.5 लाख है तो सीधा बैंक लिख दिया मैंने यहाँ 1,50,000। ये मैंने सारा आइटम ट्रांसफर किया, एग्जाम में भी आपको ट्रांसफर करना और एडजस्टमेंट पहले आपने पढ़ लेना है। उससे फायदा क्या मिलेगा कि मैं इस बार बार नहीं पढ़ रहा हूँ बार बार, और same as it is page रखना है आपको आमने सामने, ताकि आप फटाफट कर पाओ। चलिए अब आ जाते हैं हम एडजस्टमेंट करने को। पहला क्लोजिंग स्टॉक है तो सबसे पहले इधर आ जाएगा ट्रेडिंग में बाय क्लोजिंग स्टॉक, और दैट इज कितने का है, 2,25,000। जितने भी एडजस्टमेंट है मैं इसी मार्कर से करने जा रहा हूं। और इधर भी आ जाएगा क्लोजिंग स्टॉक दैट इज 2,25,000। सेकेंडरी ध्यान दीजिएगा, कहता है मशीनरी 45,000 परचेज 1/10/20 को, सो एज अ परचेज जिसको परचेज में शो किया गया है। Freight paid on machinery 5,000 which include in freight. यानी सिंपल सी बात क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन में कि हमने ना एक मशीनरी, पहले हमारे पास ओल्ड, हमारे पास दो चीजें गिवन है। एक तो आप ध्यान दो, हमारे पास यहाँ पे परचेज है जो भी एक्स वाई जेड है, और यहाँ फ्रेट भी है, और एक बैलेंस शीट के अंदर हमें मशीनरी भी दे रखा है। अब कहता है हमने जो मशीनरी खरीदा है उसके आगे स्पेसिफिक डेट गिवन है, तो इसका मतलब जो नई मशीनरी खरीदा है आपने उसके ऊपर उतने दिन का ही डेप लगना चाहिए जिस हिसाब से वो है, पहली बात। दूसरी बात, जो मशीनरी खरीदा है ना, अगर आपने मशीनरी में ना जोड़ के आपने गलती से इसे परचेज में जोड़ रखा है तो यहां से क्या कर देना चाहिए, माइनस, और इसमें जाके क्या कर देना चाहिए। और जब कभी भी हम नई मशीनरी खरीदते हैं तो उसके ऊपर होने वाला सारा खर्चा वो मशीनरी का ही पार्ट माना जाएगा। जबकि क्वेश्चन कह रहा है इस पे फ्रेट जो लगा हमने फ्रेट में ऐड कर दिया, तो भैया फ्रेट भी गलत हो गया हमारा। तो ऐसे सिचुएशन में क्या क्या होगा, एक तो हमारा परचेज से माइनस हो जाएगा मशीनरी, और कितने रुपए का परचेज में जुड़ा हुआ था हमारा, 45,000, और एक फ्रेट में से भी माइनस हो जाएगा सर। सर फ्रेट में से क्यों माइनस होगा, क्योंकि फ्रेट हमारा कितने का था, 25 का। फ्रेट जो हमारा था वो था 25 का। कितने का फ्रेट है, नहीं पहले 25 का था और उसमें से लेस कर दोगे फ्रेट।
कितने? पांच, क्योंकि वो मशीनरी पे अल्टीमेटली ये बीस का हो जाना है और मशीनरी को तो परचेज को तो देखेंगे। जब इसको बीस का हो जाना है तो हमारा मशीनरी जो है ये गलत होगा, क्योंकि वो सारी चीजें वहां जुड़ गई तो यहाँ पे नहीं आया होगा। तो यानी पैंतालीस और पांच पचास हजार का मशीनरी में ऐड और होगा मशीनरी पचास हजार, और जिसके ऊपर डेप्रीशिएशन हम पूरा साल का नहीं लगा सकते, बिकॉज इसके ऊपर डेप्रीशिएशन लगाने के लिए आपको डेट गिवन है कि एक दस दो हजार बीस में खरीदा है, तो इसके बाद छह महीने का इस पे डेप लगेगा और बाकी इस वाले पे पूरे साल का लगेगा। जब डेप्रीशिएशन लगाएंगे तब देखेंगे, ठीक है। इसके बाद हम आ जाते हैं अगले एडजस्टमेंट पे। कमीशन पेबल ढाई परसेंट ऑन सेल्स, जितना भी सेल्स था उसके ऊपर ढाई परसेंट कमीशन पे करेंगे। लेकिन उससे पहले हमें एक एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, कौन सा सर? इन्वेस्टमेंट। कहता है भैया इन्वेस्टमेंट हमने दस परसेंट प्रॉफिट पे बेच दिया और जिसको हमने सेल्स मान रखा है, यानी ये इन्वेस्टमेंट आपने सोल्ड कर दिया है। कितना बेचा है? पूरा इन्वेस्टमेंट सोल्ड कर दिया, तो इन्वेस्टमेंट तो जीरो बच गया। और आपने इसको सेल्स मान लिया, तो भैया सेल्स में तो नहीं होना चाहिए ना इन्वेस्टमेंट, तो यहां से लेस करो इन्वेस्टमेंट। और कितने का बेचा है आपने इन्वेस्टमेंट? दस परसेंट प्रॉफिट, यानी एक लाख का सामान एक लाख दस हजार में बेचा है। तो मतलब सर आपका सेल्स जो था वो अल्टीमेटली बाईस लाख का बना। अब जो दस हजार का मुनाफा कमा लिया, मुनाफा तो पी एंड एल के क्रेडिट में होना चाहिए, बाय प्रॉफिट कितने का? दस हजार का, ठीक है। अब देखिए यहां से हमने कितना माइनस कर दिया, एक लाख तो क्रेडिट हो गया, और यहां से हमने एक दस माइनस कर दिया तो क्या हो गया, डेबिट हो गया। तो डेबिट एक दस और क्रेडिट कितना, एक लाख और एक क्रेडिट यहां, तो ये हमारा मैच हो गया, ठीक है। बताइए किसी बच्चे को इसमें डाउट है? क्लियर है ये? सर एडजस्टमेंट टू साइड कैसे जाएगा? एडजस्टमेंट टू दो साइड कैसे जाएगा? एडजस्टमेंट तो ओनली ट्रायल बैलेंस में दिया है ना। नहीं, ट्रायल बैलेंस में अगर डेट और परसेंटेज दे दे तो हमेशा वहां पे दो साइड जाता है, वो भी एक एडजस्टमेंट ही होता है हमारा, ये मैंने कहा था आपको, ठीक है ना। बढ़ जाए आगे आप बोले तो। सर वेजेस का, वेजेस तो अभी आया नहीं है। अच्छा वेजेस का पॉइंट डाउट में है, मैं वेजेस का भी क्लियर कर देता हूं। वेजेस क्या कहता है, देखो बड़ी सिंपल सी और सीधी सी बात है। हम जो अपना पी एंड एल बनाते हैं ना, ये बनाते हैं हम बारह महीने का।
अगर मैं कहूं कि मैंने यहां पे ग्यारह हजार रुपए दिखाया है, वो भी ग्यारह महीने का, तो अगर मैं अपने पी एंड एल में ग्यारह हजार रुपए कोई भी पॉइंट दिखा रहा हूं जो कि ग्यारह महीने का है, जबकि पी एंड एल कितने महीने का बनना चाहिए, बारह, इसका मतलब एक हजार रुपए और पी एंड एल में दिखाना है। आपने सिंपल निकाल लिया कि भैया ग्यारह हजार दे रखा है ग्यारह महीने का, तो एक महीने का निकल गया हजार, जो कि और आपको पी एंड एल में दिखाना है, तो आप एक हजार यहाँ ऐड करिएगा, दैट इज आउटस्टैंडिंग के नाम से, और यही एक हजार रुपए आपका चला जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। वही काम मैंने यहाँ पे किया हुआ है, क्योंकि वेजेस क्या कह रहा था यहाँ पे आप देखिएगा, ग्यारह महीने का वेजेस दिखा रहा है और छियासठ हजार है, तो अगर मैं छियासठ हजार को ग्यारह से डिवाइड करूं दैट इज आ जाएगा हमारा छह हजार, और ये छह हजार एक महीने का बकाया होगा जो कि मैंने वेजेस में ऐड कर दिया है, और दूसरी एंट्री कहाँ दिखा दिया है मैंने, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब कमीशन बोलते हैं, कमीशन कहता है भैया ढाई परसेंट दो सेल पे, तो सेल्स जो हमारा है वो बाईस लाख है, तो अगर मैं कमीशन निकालूं तो कमीशन बाईस लाख पे निकलना चाहिए, दैट इज आपका टू पॉइंट फाइव परसेंट निकालोगे तो पचपन हजार आएगा, जबकि आप कमीशन देखोगे ऑलरेडी रिकॉर्डेड पैंतालीस हजार रुपए, तो हमें और ऐड करना होगा आउटस्टैंडिंग कमीशन के नाम से, दैट इज टेन थाउजेंड, तभी तो जाके ये बनेगा पचपन, और दस हजार अभी तक पेमेंट नहीं हुआ तो आउटस्टैंडिंग कमीशन के नाम से लाइबिलिटी में आ जाएगा दस हजार। देखिए एडजस्टमेंट वन हो गया, टू हो गया, टू का भी डेप्रिसिएशन का पार्ट पेंडिंग है, थ्री हो गया, फोर हो गया। आगे कहता है write off thousand rupees bad debts and five percent create on debtor. तो सबसे पहले यहां माइनस करेंगे बेड डेट्स, कितने का बेड डेट्स माइनस है, दस हजार का, तो हमारे पास बचा दो सौ चालीस के, टू फोर्टी के। अब इसमें से माइनस क्या करेंगे, पीएफडी, दैट इज आपका कितने परसेंट है, पांच परसेंट, तो इसका पांच परसेंट निकालोगे तो क्या आएगा, बारह हजार। अब बारह हजार रुपए इसका पांच परसेंट आ गया। अब जो हमारा ये बेड डेट्स है उसको हम यहां भी दिखाएंगे, एक तो बेड डेट्स यहां दिखा देते हैं, कम स्पेस है, बेड डेट्स दैट इज आपका दस हजार, और जो ये वाला हमारा प्रोविजन है इस प्रोविजन को हम प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में ही दिखाएंगे, क्योंकि ये कहाँ गिवन है हमें, एडजस्टमेंट में गिवन है। तो मैं इसको यहाँ दिखा देता हूँ, किस नाम से दिखाऊंगा मैं यहाँ पे, यहाँ पे दिखाऊंगा P F D, that is आपका बारह हजार रुपए।
ठीक है, थोड़ा सा साइज रिड्यूस कर देते हैं, आपको पूरा दिख जाए ताकि, और थोड़ा पेन का साइज भी छोटा हो जाए। फिर से देखो क्या किया, सबसे पहले बैड डेट्स माइनस किया, फिर प्रोविजन माइनस किया। ये बैड डेट्स भी पी एंड एल के डेबिट में चले गया, लेकिन इसको हम एक नया नाम दे सकते हैं जो कि क्या होता है, फर्दर बैड डेट्स। उसके बाद प्रोविजन था वो पी एंड एल के डेबिट में चला गया। ठीक है, अगला कहता है डेप्रीसिएशन बिल्डिंग पे ढाई परसेंट लगाइए। ठीक है सर, लेस कर दीजिए, लेस कर दीजिए डेप्रीसिएशन ढाई परसेंट। तो ढाई परसेंट कितना होगा, पिछहत्तर सौ, है ना। चलिए डबल एंट्री अभी कर देंगे। उसके बाद कहता है मशीनरी पे टेन परसेंट लगाइए। तो सर मशीनरी की बात थोड़ी कहानी बिगड़ गई। सर मशीनरी के अंदर मशीनरी एक तो हमारे पास है कितने का, पांच लाख का, इस पे लगेगा पूरे टेन परसेंट, दैट इज पचास हजार रुपए। और एक मशीनरी जो कि बाद में लिया गया दैट इज पचास हजार, इस पे लगेगा टेन परसेंट और वो भी छह महीने का, दैट इज आपका पच्चीस सौ। तो टोटल डेप्रीसिएशन बावन सौ पचास हो जाएगा, यानी फाइव पॉइंट फाइव लाख पे हम अगर डेप्रीसिएशन माइनस कर दें, नीचे करते हैं माइनस डेप्रीसिएशन, तो ये डेप्रीसिएशन आएगा बावन सौ पचास। आप इस बात का ध्यान रखिएगा, सॉरी बावन हजार पांच सौ, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। सारे डेप को मैं इकट्ठा ही लिख दूंगा यहाँ पे एक साथ जोड़ के ब्रैकेट में। देखिए क्लियर आ गई, शायद अभी चला गया था स्क्रीन, अब होपफुली आपको आ गया होगा। ठीक है, नाउ क्लियर है सारी चीजें। ठीक है, अब आगे कहता है कि मशीनरी के बाद फर्नीचर पे भी दस परसेंट डेप लगाइए, तो यहां माइनस कर देता हूं डेप्रीसिएशन फर्नीचर पे दस परसेंट, दैट इज फोर के। अब मैं टोटल, अब डेप्रीसिएशन कितने हो गए, एक दो तीन। अब हर किसी का डेप्रीसिएशन यहां लिख देते हैं सर, टू डेप्रीसिएशन, और मैं ना ब्रैकेट में लिख रहा हूं, आपने क्या करना है सभी का डेप अलग अलग करके दिखाना है। तो पहला डेप क्या था सेवेंटी फाइव के, मेरे पास स्पेस की कमी है, सॉरी सेवेंटी फाइव हंड्रेड। पहला डेप है सेवेंटी फाइव हंड्रेड, दूसरा डेप है बावन हजार पांच सौ और तीसरा डेप हो गया हमारा चार हजार। ये टोटल इकट्ठा करके हम दिखा देंगे बाद में, ठीक है। अब एक एडजस्टमेंट रह गया फाइनली लास्ट, इंश्योरेंस। इंश्योरेंस कहता है तीस सात तक ईयर का दे रखा है। अब यहाँ पे स्पेसिफिक डेट नहीं है, यहां से लेके यहां तक, तो इसका मतलब ये है तो बारह महीने का, तो इसका मतलब इंश्योरेंस चौबीस हजार जो दे रखा है ये बारह महीने का है और इसको तीन महीने आगे चले गए क्योंकि अप्रैल के बाद मई जून जुलाई, तो इसमें तीन महीने का प्रीपेड रहा होगा, दैट इज कितने हो जाएंगे हमारे छह हजार रुपए। और इस छह हजार को माइनस कर देंगे किस नाम से, प्रीपेड के नाम से 6000, और इसी 6000 को हम एसेट्स में दिखा देंगे प्रीपेड इंश्योरेंस 6000। यहाँ पे अजम्पशन भी दोगे कि हम ये मान के चल रहे हैं, यहाँ पे डेट मेंशन नहीं है, दैट्स वाई हम ये मान के चल रहे हैं कि जो हमें इंश्योरेंस दे रखा है ये 12 महीने का ही है। ये लो जी, ठीक है। बुक में चेक कर लीजिए कोई एजम्पशन वगैरह ले रखा है क्या इन्होंने। सेम है या 4800 है? 8000। हमारा टाइम देखें एक बार, कब कहता है ये, कब तक का है ये। अच्छा 31/7 है, अप्रैल मई जून और जुलाई, 4 महीने हो जाएंगे। ये ध्यान मैंने नहीं दिया, ये 4 महीने हो जाएंगे, तो दैट इज आपके कितने हो जाएंगे ये, तो ये 8000 और हेयर भी आपका 8000। ठीक है, अब फटाफट से मैं टोटलिंग का और प्रोसीजर कर देता हूँ सारा। तो सर 22 लाख का ये हो गया, 45,000 माइनस 15,95,000 माइनस में पंद्रह पचास, इसके बाद ये भी हो गया, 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 और 24 में से 8 गए तो माइनस आठ, सोलह, पीएफडी वगैरह दिखा दिया, डेप्रिसिएशन ऐड कर देते हैं 75, 64। ठीक है, सबसे पहले हम ट्रेडिंग का प्रॉफिट निकाल ले, 22 लाख, दो लाख पच्चीस हजार, चौबीस पच्चीस, चौबीस पच्चीस, चौबीस पच्चीस हजार, टू क्या आ जाएगा हमारा gross profit, to gross profit आ जाएगा, माइनस पिछहत्तर हजार, चेक भी कर लेते हैं, 20,000, तो 7,08,000, और यही क्या बन जाएगा by gross profit 7,08,000 plus 15,000 plus 8,000 plus 12,000 plus 10,000, 7,53,000, 7,53,000। मैं थोड़ा ऊपर कर देता हूँ दिखाने के लिए, अरे ये तो बहुत ऊपर चले गया।
चलिए सात लाख तिरपन हजार यहाँ लिख देते हैं, सात तिरपन। अब इसमें से माइनस कर देते हैं, माइनस दस हजार, माइनस एक चालीस, माइनस बारह हजार, माइनस अठारह हजार, तीस हजार, माइनस पंद्रह हजार, माइनस पचपन हजार, माइनस सोलह, बारह हजार, माइनस चौंसठ हजार। ये आ गया अड़तीस हजार, तीन लाख इक्यासी हजार। चेक करिए नेट प्रॉफिट थ्री एटी वन। अब इस नेट प्रॉफिट को हम ऐड कर देंगे वापस। अब हमारा ऊपर का काम नहीं है तो नीचे ले आते हैं, ऐड नेट प्रॉफिट थ्री एटी वन। चलिए प्लस प्लस आठ लाख माइनस में सिक्सटी थाउजेंड, ये आ गया ग्यारह लाख इक्कीस हजार। इसका टोटल कर लेते हैं और इसका टोटल कर लेते हैं, प्लस में छः हजार प्लस तीस, तीन लाख प्लस दस हजार, टोटल आ गया चौदह लाख सैंतीस हजार। इधर भी टोटल कर लेते हैं, यहाँ पे तो बहुत ज्यादा हौजपुज। बारह माइनस करोगे तो दो लाख तीस अट्ठाईस हजार, पिछहत्तर सौ माइनस करोगे तो दो लाख बानवे पाँच सौ, पाँच पचास में से बावन माइनस करोगे तो चार लाख सत्तानवे पाँच सौ, छत्तीस हजार। ये मैंने कर दिया, ठीक है। टोटल चेक कर लेते हैं, दो लाख अट्ठाईस हजार, two ninety two five hundred, अट्ठाईस हजार, नाइन्टी टू फाइव हंड्रेड, उनचास छिहत्तर सौ, छत्तीस हजार, डेढ़ लाख आठ हजार। गड़बड़ कैसा है, कुछ रह गया क्या? दो लाख अट्ठाईस हजार, उनतीस पच्चीस सौ, उनचास पिछहत्तर सौ, छत्तीस हजार, डेढ़ लाख, ठीक है, और आठ हजार, चौदह सैंतीस।
ये लिखा है चौदह लाख सैंतीस हजार। तो लीजिए ये क्वेश्चन हमारा हो जाता है डन। यहाँ पे एक पेज पे सारा दिखा देते हैं। बताइए किसी बच्चे का डाउट, क्वेश्चन तो आपके पास होगा बुक में। सर मोंगा के पूरे, हाँ मैं पूरे इलस्ट्रेशन जितने भी मेन एडजस्टमेंट है वो मैं सारा ही कराऊँगा। जो आपके बताने लायक होगा वो बता देंगे, जो एडजस्टमेंट कराने लायक होगा वो कर लेंगे, ठीक है। क्लियर है ये क्वेश्चन पूरा?